हेलो स्टूडेंट्स, आज हम मेट्रोलॉजी के chapter linear and angular measurement इसके अंतर्गत cylinder bore gauge, cylinder bore gauge, telescopic gauge, feeler and wire gauge इसका अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम चलते हैं cylinder bore gauge. Cylindrical bore gauge या टेलीस्कोपिक गेज। पहले टेलीस्कोपिक गेज पढ़ेंगे हम। टेलीस्कोपिक गेज है, इस टेलीस्कोपिक गेज का उपयोग है वो हम छिद्रों, खांचों के आंतरिक व्यास को मापने के लिए करते हैं। ठीक है, टेलीस्कोपिक गेज है, इसका प्रयोग हम होल्स होते हैं और स्लॉट्स होते हैं, उनके, उनका जो इंटरनल डायमीटर है उस इंटरनल डायमीटर को नापने के लिए इसका यूज करते हैं। ठीक है, इस इंस्ट्रूमेंट में क्या होता है, एक हैंडल होता है, उस हैंडल के सिरे पे दो ट्यूब्स होती है, उन ट्यूब्स में दो रोड लगी हुई रहती है। ठीक है, ये आपका टेलीस्कोपिक गेज इस प्रकार का होता है। ये आपका हैंडल है, ठीक है, इस हैंडल के एक सिरे पे, इस सिरे पे ये दो ट्यूब लगी हुई है, एक ट्यूब ये है, दूसरी ट्यूब ये है। तो ये दो ट्यूब है, इन दोनों ट्यूब, दो ट्यूब में क्या लगी हुई है, ये दो रोड लगी हुई है, दो रोड है वो लगी हुई है। तो जिस प्रकार से हम टेलीस्कोप को सेट कर सकते हैं, दूरबीन को सेट कर सकते हैं, इसी प्रकार ये जो दो रोड है इस ट्यूब में लगी हुई है, इन दोनों रोड को भी हम सेट कर सकते हैं। ठीक है, इसलिए इसको हम टेलीस्कोपिक गेज कहते हैं, इसलिए इसको हम टेलीस्कोपिक गेज कहते हैं। तो ये दो ट्यूब है, इन दोनों ट्यूब में दो रोड लगी हुई है। ये जो दोनों रोड है इन पे गोलीय संपर्क सतह, ये क्या बना हुआ है, गोलीय संपर्क सतह, स्फेरिकल कॉन्टैक्ट सरफेस, ये बनी हुई रहती है। ये संपर्क सतह है, ये एक आंतरिक स्प्रिंग के द्वारा बाहर की ओर निकली हुई रहती है। ठीक है, तो ये जो ट्यूब है, इस ट्यूब के अंदर है वो स्प्रिंग लगी हुई रही है, इस स्प्रिंग के दबाव के कारण, स्प्रिंग के प्रेशर के कारण ये दोनों रोड है, ये दोनों रोड बाहर की ओर निकली हुई रहती है। तो इनकी ये जो गोलीय संपर्क सतह है ये भी बाहर की ओर निकली हुई रहती है। इन दोनों रोड को हम, ये जो हैंडल है, इस हैंडल के इस सिरे पे लॉक स्क्रू लगा हुआ है, इस लॉक स्क्रू की सहायता से हम इनको लॉक कर सकते हैं। इनकी पोजीशन है, इस पोजीशन को लॉक कर सकते हैं। अब क्या करेंगे हम, इससे इससे क्या करते हैं हम, होल और स्लॉट है उसका आंतरिक व्यास है वो नापते हैं, ठीक है। तो कैसे नापेंगे, ये मान लिया ये कोई आइटम है, ये होल है, ये होल है, इस होल का हमें आंतरिक व्यास है वो नापना है। तो आंतरिक व्यास नापने के लिए क्या करते हैं, इन दोनों छड़ों को, ये जो आपका छिद्र है इस छिद्र में दबा के प्रवेश करवाते हैं, ठीक है। पहले इनको दबा लेते हैं और दबाने के बाद में, क्योंकि स्प्रिंग प्रेशर के अंडर में बाहर की ओर निकली हुई रहती है, तो इनको हम दोनों को हम दबाएंगे, ठीक है। इसको इधर की तरफ दबाएंगे और इसको इधर की तरफ दबाएंगे और दबा के फिर ये जो छिद्र है इस छिद्र में प्रवेश करवाएंगे और प्रवेश करवा के फिर हम छोड़ देंगे। तो छोड़ देंगे तो स्प्रिंग फोर्स के कारण ये वापस ये जो गोलीय सतह है, ये गोलीय सतह है, ये जो आपका छिद्र है इस छिद्र की सतहों से संपर्क में आ जाएगी। संपर्क में आ जाने के बाद में ये लॉक स्क्रू है, इस लॉक स्क्रू की सहायता से इन दोनों की पोजीशन है, इस पोजीशन को लॉक कर दिया जाता है और लॉक करने के बाद में इसको बाहर निकाल लेते हैं। अब ये जो टेलीस्कोपिक गेज है, ये telescopic gauge direct measuring instrument नहीं है, इससे डायरेक्ट रीडिंग नहीं आएगी, ठीक है। रीडिंग हमें लेनी पड़ेगी इसकी किसी अन्य यंत्र के द्वारा, ठीक है। तो ये हमें ये पता चल गया कि क्या नाम से ये रोड कितनी बाहर निकली हुई है। तो अभी इनके बीच की ये जो दूरी है, इस दूरी को हमें वर्नियर कैलिपर के द्वारा या माइक्रोमीटर के द्वारा नाप सकते हैं। तो नापने से फिर हमें पता चल जाएगा कि ये जो आपका होल है या स्लॉट है, उस स्लॉट का आंतरिक व्यास है वो कितना है। तो इस प्रकार हमें टेलीस्कोपिक गेज है, इस टेलीस्कोपिक गेज की सहायता से कोई भी होल है या स्लॉट है उसका इंटरनल डायमीटर, आंतरिक व्यास है वो नाप सकते हैं। और ये टेलीस्कोप की जैसे काम करता है, क्योंकि इसकी छड़ें हैं, ये दोनों रोड हैं, इन को, दोनों रोड को हम टेलीस्कोप की जैसे जैसे टेलीस्कोप को हम आगे पीछे करके सेट कर सकते हैं, ऐसे इनको हम दबा के सेट कर सकते हैं, इसलिए इसको टेलीस्कोपिक गेज कहा जाता है। अब नेक्स्ट हम चलते हैं cylinder bore gauge. Cylinder bore gauge, ये टेलीस्कोपिक गेज है, टेलीस्कोपिक गेज का ये दिखाया गया है कि इसको हम कैसे यूज करेंगे, यूज ऑफ टेलीस्कोपिक गेज। तो मैंने जैसे यहीं पे आपको चित्र बना के बता दिया था, तो ये आपका किस प्रकार से इसको यूज़ करेंगे ये दिखाया गया है। अब सिलेंडर बोर गेज, नेक्स्ट है सिलेंडर बोर गेज।
सिलेंडर बोर गेज है, इसका उपयोग डीप होल का आंतरिक व्यास, गोलीयता, टेपर आदि की जाँच करने के लिए, है ना। इससे हम ना नापेंगे नहीं किसी चीज़ को, क्या करेंगे, जाँच करेंगे केवल। किस किस की जाँच करेंगे, इंटरनल डायमीटर की, गोलीयता की और टेपर, इसकी जाँच करने के लिए सिलेंडर बोर गेज है, इसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, कि कोई भी आपका इंटरनल डायमीटर है उसमें चेंज तो नहीं हो रहा है, गोलीयता में चेंज तो नहीं हो रहा है, या टेपर में चेंज तो नहीं हो रहा है, इसकी जाँच करने के लिए सिलेंडर बोर गेज है, इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये आपका cylinder bore cylinder bore gauge इस प्रकार का होता है। ये सिलेंडर बोर गेज में दो संपर्क सतह होती है। देखिए, एक संपर्क सतह ये है और दूसरी संपर्क सतह ये है। जिस प्रकार टेलीस्कोपिक गेज में दो रोड होती है, इसी प्रकार इसमें भी ये दो संपर्क सतह है, एक ये हो गई और एक ये हो गई। ये संपर्क सतह है, ये स्थिर है, फिक्स्ड कॉन्टैक्ट रोड। तो ये सतह आपकी फिक्स है और दूसरी क्या है, दूसरी एडजस्टेबल है, ये समंजनीय है, दूसरी एडजस्टेबल है। अभी आपकी जो फिक्स्ड सतह है ये विभिन्न लंबाई की छड़ों के रूप में होती है। ये फिक्स कॉन्टैक्ट सरफेस है, ये विभिन्न लंबाई की रोड के रूप में होती है। जैसे 50 एम एम हो गई, 100 एम एम हो गई, 150 एम एम हो गई या 200 एम एम हो गई। तो इस फिक्स कॉन्टैक्ट रोड को हम हमारी रिक्वायरमेंट के अनुसार इसमें लगा सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। तो पहली फिक्स सतह होगी, फिक्स सतह विभिन्न लंबाई की छड़ों के रूप में होती है जिनकी लंबाई उन पर अंकित होती है। और एडजस्टेबल सतह है, ये स्प्रिंग एवं लीवर व्यवस्था द्वारा डायल इंडिकेटर से जुड़ी हुई रहती है। ये आपकी <clears throat> समंजनीय सतह है, तो किससे जुड़ी है, ये आपकी स्प्रिंग है और इसके अंदर लीवर होता है। तो स्प्रिंग और लीवर होता है, मैकेनिज्म होता है, इसके द्वारा किससे जुड़ी हुई है, डायल इंडिकेटर से। ये आपका डायल इंडिकेटर है, इस डायल इंडिकेटर से जुड़ी हुई रहती है। अब आपका ये समंजनीय समंजनीय सतह है, एडजस्टेबल सरफेस, या इसको प्लंजर भी बोलते हैं। इसकी जो सूक्ष्म गति है, इस सूक्ष्म गति को हम किससे पढ़ सकते हैं, इस डायल इंडिकेटर पे पढ़ सकते हैं, इस डायल इंडिकेटर पे पढ़ सकते हैं। अब इसको चेक कैसे करते हैं, चेक करने के लिए जैसे आ, मैंने बताया कि सिलेंडर बोर गेज ये है, इसका हम होल होते हैं, उनकी टेपर जांचने के लिए, गोलीयता जांचने के लिए, गहराई के साथ क्या परिवर्तन हो रहा है उसको जांचने के लिए करते हैं। तो कैसे करते हैं, जैसे ये आपका ये गो ये कोई इसकी गोलीयता जांचनी है हमें, ठीक है। तो गोलीयता जांचने के लिए क्या करेंगे, इसमें संपर्क सतह लगाएँगे। ये एक तो ये हो गई आपकी संपर्क सतह और दूसरी दूसरी वाली ये हो गई। तो ये ये वाली तो फिक्स है आपकी और ये ये एडजस्टेबल है, ठीक है। तो इसको हम छिद्र में डालेंगे और घुमाएँगे। फिर घुमाएँगे तो जैसे मान लिया ये छिद्र यहाँ पे आके थोड़ा सा ये इधर हो गया, इधर हो गया तो ये जब घूमती हुई सतह यहाँ आएगी तो ये <clears throat> road क्या होगी, ये रोड थोड़ी सी आगे की तरफ, आगे की तरफ बढ़ जाएगी। तो आगे की तरफ बढ़ जाएगी तो आपका डायल इंडिकेटर है, इस डायल इंडिकेटर में विक्षेप आ जाएगा। इसी प्रकार हम चेक करते करते जैसे यहाँ आए, यहाँ आए तो ये जैसे यहाँ ऐसे त्रुटि है इसमें, तो त्रुटि है तो ये समझनी है सतह जब यहाँ आएगी तो यहाँ आएगी तो थोड़ी दब जाएगी, तो दब जाएगी तो भी फिर डायल इंडिकेटर में आपके विक्षेप आ जाएगा। तो इससे हमें ये पता चल जाएगा कि आपकी ये जो गोलीय सतह है ये परफेक्ट गोलीय नहीं है। तो इससे हमने क्या की, इससे हमने गोलीयता की जांच कर ली। इसके द्वारा कोई रीडिंग नहीं ली हमने, बल्कि इससे क्या की हमने जांच की, गोलीयता की जांच की। इसी प्रकार इससे हम टेपर है उस टेपर की जांच भी कर सकते हैं, ठीक है। गोलीयता की, इंटरनल डायमीटर की और टेपर की, इन तीनों की जांच है वो इस इंस्ट्रूमेंट के द्वारा, सिलेंडर बोर गेज है, इसके द्वारा कर सकते हैं। अब नेक्स्ट हम चलते हैं फिलर गेज। फिलर गेज क्या होता है? ये आपका फिलर गेज है। फिलर गेज का उपयोग है वो दो मिलने वाली सतह होती है, मेटिंग सरफेस होती है। तो मेटिंग सरफेस होती है, उन मेटिंग सरफेस के बीच में क्लियरेंस जांचने के लिए किया जाता है। जैसे मेटिंग सरफेस कौन सी होगी, cylinder and piston, piston and cylinder. ये आपका सिलेंडर है और ये आपका इसमें पिस्टन लगा हुआ है। ये हो गया आपका सिलेंडर और ये आपका पिस्टन। तो सिलेंडर है, सिलेंडर में पिस्टन है, वो गति करता है, ठीक है। तो इसके बीच में हल्का सा क्लियरेंस रहता है, क्लियरेंस रहेगा तभी पिस्टन इस सिलेंडर में से गति करेगा, अदरवाइज फंस जाएगा, ये पिस्टन है वो सिलेंडर में फंस जाएगा। तो इसलिए इसमें थोड़ा सा क्लियरेंस है वो छोड़ा जाता है। तो इस क्लियरेंस को चेक करने के लिए फिलर गेज है, इस फिलर गेज का इस्तेमाल किया जाता है।
इसी के साथ साथ हमारे टू व्हीलर और फोर व्हीलर होते हैं, जिसमें पेट्रोल इस्तेमाल होता है, उसमें इलेक्ट्रोड लगा होता है। तो इलेक्ट्रोड होता है, उस इलेक्ट्रोड के मध्य गैप गैप होता है, इलेक्ट्रोड के मध्य गैप होता है, उस गैप में स्पार्क उत्पन्न होता है। स्पार्क उत्पन्न होने से पेट्रोल और हवा के मिक्सचर में आग लगती है, जिसके कारण कंबशन होता है। तो आपका इलेक्ट्रोड होता है, उस इलेक्ट्रोड के मध्य गैप है, उस गैप को जांचने में भी इसका उपयोग किया जाता है। तो कैसे करते हैं, क्या होता है इसमें? इसमें पत्तियाँ होती है विभिन्न मोटाई की, स्टील की विभिन्न मोटाई की पत्तियाँ होती है, निश्चित मोटाई की। ये एक केस होता है, इस केस में लगी हुई रहती है, हिंज की हुई रहती है। स्टील की पतली पत्तियाँ होती है जिनकी मोटाई निश्चित अंतराल से बढ़ती हुई होती है, जिन्हें एक साथ एक होल्डर में हिंज करके रखा जाता है। तो ये विभिन्न मोटाई की पत्तियाँ होती है जिनकी मोटाई है वो निश्चित अनुपात में बढ़ती है, जैसे ये point zero three, point zero four, point zero five, point zero eight, तो इस प्रकार निश्चित अंतराल में बढ़ती हुई रहती है। और किसमें रहती है, एक ये होल्डर है, इस होल्डर में यहाँ हिंज किया हुआ है इसको, तो हिंज की हुई रहती है। तो जब ये जैसे ये पिस्टन और सिलेंडर के बीच में क्लियरेंस चेक करना है, तो इनको हम इस प्रकार से डालते हैं कि ये ढीली भी नहीं रहे और इनको डालने के लिए हमें मेहनत भी नहीं करनी पड़े, यानी ज़्यादा जोर से भी नहीं डालनी पड़े और ये ढीली भी नहीं रहे। तो इस प्रकार से इन पत्तियों को इनमें डालते हैं और पत्तियों को डाल के इनके बीच में गैप या क्लियरेंस है वो हम चेक कर सकते हैं। तो इनका सेट आता है ना, अलग-अलग सेट। जैसे ये सेट है, आठ का सेट है, सेट नंबर वन आठ का सेट है। इसमें पॉइंट जीरो थ्री से पॉइंट एक एम एम की पत्तियों का समूह है। कितने के स्टेप में? Point zero one M M के स्टेप में। तो इस प्रकार ये पूरी लिस्ट बनी हुई है आपकी, आठ का सेट, नौ का सेट, सोलह का सेट, ग्यारह का सेट, चौदह का सेट। तो कितनी एम एम से कितनी एम एम तक है और किस स्टेप में है, ये सब इसके ऊपर लिखा हुआ रहता है। तो ये आपका हो गया फिलर गेज, ठीक है। तो फिलर गेज है, इस फिलर गेज की सहायता से दो मेटिंग सरफेस होती है, उन मेटिंग सरफेस के बीच में क्लियरेंस नापने के लिए और इलेक्ट्रोड होता है <clears throat> उस इलेक्ट्रोड के बीच में गैप ना, गेज, गैप है वो चेक करने के लिए फिलर गेज है, इस फिलर गेज का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट आपका वायर गेज, ये आपका वायर गेज, वायर गेज है। इस वायर गेज का इस्तेमाल वायर का गेज अर्थात तार है, उस तार का व्यास है उस तार का व्यास ज्ञात करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। तो इसके लिए क्या होता है, ये इसकी परिधि है, इस परिधि पे खांचे बने होते हैं विभिन्न व्यास के, विभिन्न व्यास के खांचे बने हुए हैं, ठीक है। तो इन खांचों में जांचे जाने वाला तार है, उस जांचे जाने वाले तार को फंसाया जाता है और फंसा के उसकी मोटाई है वो ज्ञात की जाती है। जैसे ये seven, eight, nine, ten, eleven gauge का है वो बना हुआ है। तो जैसे जैसे गेज आपका बढ़ता जाता है मोटाई कम होती जाती है, ठीक है। तो ये गेज बढ़ता जा रहा है आपका, ये तीस गेज हो गया, ये एक गेज का हो गया वायर, ये दो गेज का हो गया, तीन गेज का हो गया। तो गेज चेक करने के लिए ये आपके होल बना हुआ है। तो ये इसमें तार को फंसाएंगे तो जिस होल में, जिस खांचे में आपका तार परफेक्टली फिट हो जाए वही उस वायर का गेज होता है। तो इसमें भी यही ध्यान रखा जाता है कि <clears throat> गेज चेक करने के लिए जिस खांचे में वायर को डाला जाए वो न तो टाइटली फिट हो और न ही ढीला रहे, ठीक है। वायर गेज है, वायर गेज की range point one M M से दस एम एम तक की होती है। धन्यवाद।